तो चाइना की सिर्फ चीजें नहीं बल्कि अब प्रोपेगेंडा भी मेड इन चाइना बनने लगी है, मतलब ज्यादा दिन तक टिकती नहीं है। तो मित्रों कैसे चल रहा है आजकल, मुझे तुम्हारा तो पता नहीं, लेकिन पाकिस्तान में
उन्होंने इजैकुलेट नहीं किया, बल्कि तैयारे को, अ, जो टाइम वो इजैकुलेशन में लगा सकते थे।
मेरे प्यार का रस जरा चखना, ओए मखना, ओए मखना।
तो पीपल डेली चाइना, जो कि चाइना का सबसे बड़ा न्यूज़पेपर, उसने ट्वीट करते हुए कहा, एक तो साले ये चाइनीज ट्वीट बड़ा कर रहे हैं आजकल, मतलब जब से इंडियन आर्मी ने लद्दाख में इनके पीएलए की लगा दी, बजा डाली, तब से ये बस ट्वीट ही किए जा रहे हैं। खैर, तो पीपल डेली चाइना ने ट्वीट करते हुए ये कहा कि impressive training video of Chinese aeronautical establishment shows jet speeds along the runway before turning 90 degrees as it takes off with its nose pointing towards the sky. पता है एक सीक्रेट बात बोलूं, ये जो इंग्लिश है ना वो मेरे को पाकिस्तानी लगी। तो जैसे चाइना के मेजॉरिटी चीजें नकली होती है, ये भी नकली है। ये एक असली जेट है नहीं, ये एक रेडियो कंट्रोल वर्जन है सू थर्टी थ्री या फिर सू थर्टी फाइव का। यानी चाइना अब इस स्टेज पे उतर आया है कि अब उनको नकली प्रोपोगंडा करना पड़ रहा है, और वो भी खिलौनों से। मतलब चाइना के लिए भाई pressing F for respect, but सच में ये पाकिस्तानी झिंगूर चाइनीज प्रोपोगंडा माउथपीस मीडिया के comment सेक्शन में आके बड़ा उछलते हैं। मिसाल के तौर पर ये राफेल के सामने नारियल तोड़ रहा है ताकि राफेल ये कर पाए, चाइनीज सोल्जर भी रिमोट कंट्रोल एलएसी बेटर तुम्हारे से। अगला ट्वीट, इससे दर्द दिखता है इसका एक्चुअली। अगर इसको बोले कि इसका अब्बू बाप फादर डैडी जो भी ये नकली है, ये थोड़ी ना मानेगा। और फिर से वही वही बकचोदी। और ये फाइनली वापस आ गया 27 फरवरी पे। देखो क्या लिखा है इसने, Those who tried to roast us, they ran like scared chicken on 27 February. Laughing emoji. अरे भोसड़ी वाले पाकिस्तानियों, सेंस रखो तुम। तुम लोग इंडियन एयर स्पेस में घुसे, तुम्हारा मिशन फेल हुआ, फिर एक, सिर्फ एक मिग ट्वेंटी ने तुम्हारे 24 प्लेन्स भगा दिए, तुम्हारे एक एफ सिक्सटीन को जहन्नुम का डीटूर करा दिया। और वैसे वो दूसरा बंदा अभी तक हॉस्पिटल में है या लैंड पहुंच गया।
और दूसरे के साथ भी जाओ यार, और दूसरे के साथ भी जाओ यार।
दोस्तों, जाने से पहले एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को इतना शेयर करो, इतना शेयर करो कि ये वीडियो सारे इंडियंस तक पहुंच जाए। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, vande mataram, दोबारा मिलेंगे।